इंदिनबर्ग की नई रिपॉर्ट पर कंग्रिस और बीजेपी पर जबर 10 जुबानिंज जंग चंग छिड़ गई है कंग्रिस की तरफ से रावल गांधी ने इंदिनबर्ग रिपॉर्ट के हवाले से सरकार और सेवी पर सवाल खड़े किये तो आज BGP के वरिश नेता और पूर्व केंदे मती रविशंकर प्रसाद ने पलटवार करते हुए कॉंग्रेस परदेश को आर्थिक अराजक्ता में जोकने की कोशिश का आरोप लगा है आखें कॉंग्रेस पार्टी क्या चाहती है पूछना है कॉंग्रेस पार्टी से क्या चाहते हैं आप चाहते क्या हैं आप देश्ट मोदी किसे नफरत करते हुए कॉंग्रेस पार्टी आज हिंदुस्तान से नफरत करने लगी है in their pathological hatred against Tarendra Modi ji led by Mr. Rahul Gandhi and his friends toolkit gangs Congress party today is has developed a hatred against India itself agar Bharat stock market to small investors parshana aaj krono ki sankhya small investors hain ki nahi chowdi jiye institutional investors ki baat baqi baat hai Congress party kya chahati hai bharat ko vahe control raja me lye aya jaya Nehruji ke samaywaala jabharat ko dhane dhane ke liye parshana hoonna pada tha ki unki sarkar Narsingha Rao ke prime ministership me bharat ko open karna pada FDI me FII me kya kya vahe jana chahate hai kya toolkit walon ko to koi matlab nahi hindustan ke dhikas se unki tili unko to hum javaab deethe hoon deethe rahengue चिट पॉलिटिक्स परिक्षा में तो चिट मिलती है करवाई भी हो रही है लेकिन कॉंग्रेस पार्टी उनके नेताओं को जो चिट मिलती है उसका क्या किया जाए कभी राफेल की चिट मिल गई तो लगे हिंदुस्तान में घूमने उस सुप्रिम कोट से हारे माफी मांगना पड़ा कंटेंट हुआ उनके खिलाफ फिर दूसरी चिट मिल गई हिंदर मेर्क की पहदे रिपोर्ट वो चिट मिल गई उसमें सुप्रिम कोट ने मने बताया कि 24 म 27 इंक्वारी कंप्लीट हो गई अब हिंदर मेर्क को जुलाई में नोटिस की गई है तो फिर यह काउंटर प्रट हुआ अब यह चीट पड़ गई जेपी सी लाओ इंक्वारी कराओ मतलब भारत के पूरे स्टॉक मार्केट को क्रेश कराओ शोटे इन्वेस्टर के पूंजी निवेश को समाप्त कराओ भारत में कोई आर्थिक निवेश नहो विदेश का FII और FDI वो सब को रोको बिकाओ इंडियन इंवेस्टमेंट सिनारियो इस नोट इस सेफ पोजिशन यह है इनकी सोच तो बात यहां पर किस तरीके से हिंडनबर्ग रिपोर्ट की हो रही है इस माद में विपक्ष जेपीसी की मांग कर रहा है लेकिन पीजेपी ने कहा है कि जेपीसी की जरुट क्या है इस्तीफा तो मांगते ही रहते हैं जेपीसी मांगते ही रहते हैं कहीं कुछ हो जाए जेपीसी पहले सच्चाई तो आनी चाहिए आजो सच्चाई हमने रखने की कोशिश किये और उनके शरंद का परदाफास किया है जेपीसी की मांग एक शैम है जेपीसी करवाई चले भारत की अर्थेवस्था कमजोर पड़े भारत में पूंजी निवेश धस्त हो भारत में शेर बाजार हीले कमजोर हो ठोटे इंवेस्टर परिशान हो ये उनकी मन्शा है तो जेपीसी मांगना अपने आप में एक शैम है इसलिए सच्चाई को जानना जरूरी है